वित्मंत्री ने एलान किया कि केंद्रे करमचारियों को कोविट के वज़े से LTC का फाइदा नहीं मिल पा रहा है लिहाजा इसका फाइदा उन्हें कैश में दिया जाए एक नई योजना के दहत सरकारी करमचारियों को अपनी LTC का तीन गुना और दस दिनों का लिव एनकैश्मेंट की कीमत का सामान खरीदना पड़ेगा इस खरीदारी के लिए उन्हें डिजिटल पेमेंट करना होगा और उतपाद ऐसे होने चाहिए जिस पर GST के दर 12 फीस दी या फिर उससे अधिक हो इसके अलावा सरकारी करमचारियों को तेवहारों में खर्च करने के लिए 10,000 रूपए का ब्याज मुक्त कर्ज भी मिलेगा जो कि 10 आसान किष्टों में अदा किया जा सकता है सरकार को उमीद है कि अगर राजे सरकारें अपने करमचारियों के लिए भी यह सुविधाएं देती हैं तो इससे 36,000 करोड रूपए से ज्यादा की मांग पैदा हो सकती है इसके साथ ही वित्मंत्री ने राजे सरकारों को पचास सालों के लिए बिना किसी ब्याज के 12,000 करोड रूपए के कर्ज देने का भी अलान किया है इसमें 25,000 करोड रूपए उत्तरपूर और हिमालयन राजेयों के लिए 7,500 करोड रूपए बाकी के राजेयों और 2,000 करोड रूपए उन राजेयों के लिए रखे गए हैं जो आत्मिरवर भारत के तहट वन रेशन, वन राशन कार्ड या फिर पावर रिफॉर्म्स जैसे मुद्नों पर अच्छा प्रदर्शन करेंगे राजेयों को अगले 50 सालों तक एक भी पैसा वापस नहीं करना होगा और ये राजेयों के लिए अत्रिक रहात से कम नहीं ये पैसा 31 मार्थ से पहले खर्च किया जाएगा और पहले से चल रही योजनाओं के भुकतान के हिमाचल, second component is for all states but entirely to be spent only on capital expenditure. This has a total of 7,500 crores which will be divided in proportion to the share that they have as per the Finance Commission's devolution. अर्थवस्था में मांगो बढ़ाने के लिए सबसे भेतरीन फैसला लिया गया पूजीगत खर्च बढ़ाने का, जहां एक और बजट में 3 लाख करोड से ज्यादा की पूजीगत खर्च की ववस्था पहले से ही है, वहीं वित्तमंत्री ने 31 मार्ज तक 25,000 करोड रुपै और खर्च करने का एलान किया, ये पैसा सड़क निर्मार, रक्षा उपकरनो, पानी की सप्लाई और शहरी विकास की परियोजनाव में किया जाएगा